जय मसीह की गुड मॉर्निंग। आज सुबह प्रभु का वचन हमारे लिए भजन संहिता अध्याय 101 आयत दो। Psalm chapter 101 verse two आपके लिए पढ़ना चाहती हूँ। मैं बुद्धिमानी से खरे मार्ग में चलूँगा, तू मेरे पास कब आएगा? मैं अपने घर में मन की खराई के साथ चलूँगा। दाऊद के द्वारा लिखा गया भजन है। दाऊद यहाँ पर कहता है उसका पहला लाइन में, मैं बुद्धिमानी से खरे मार्ग में चलूँगा। यहाँ पर दाऊद एक निर्णय लेता है और वो निर्णय यह है कि मैं खरे मार्ग में चलूँगा, मतलब मैं फ्रॉड या झूठ की बातें नहीं करूँगा और उस राह में मैं नहीं चलूँगा। लेकिन इस निर्णय लेते समय दाऊद एक और शब्द इसमें जोड़ता है और वो ये है, मैं बुद्धिमानी से खरे मार्ग में चलूँगा। खरे मार्ग में चलने के लिए हमें बुद्धिमान होना बहुत ज़रूरी है। बहुत से वक्त हम लोग अपने आप को देखकर कहते हैं कि हम लोग बुद्धिमान नहीं हैं, हम तो साधारण लोग हैं, सीधा साधा लोग हैं, इस प्रकार का सोच में हम लोग फंसे रहते हैं। वचन में लिखा है, अगर किसी में बुद्धि की कमी है तो वो प्रभु से मांगे और परमेश्वर उदारता के साथ हम सबको बुद्धि देता है। मेरे प्रियो, अगर हमें बुद्धि नहीं है हमारे अंदर तो हम प्रभु से मांगे। हमें खरे मार्ग में चलने के लिए बुद्धि की जरूरत है। शैतान बहुत चालाक है, वो धोखा देकर हमें सही मार्ग से या फिर खरे मार्ग से गिराने की कोशिश करता है और हम तब विश्वास में खड़े रह सकते हैं जब हम लोग बुद्धिमान बनेंगे। तो आज हम लोग यही दुआ करें कि प्रभु हम बुद्धिमानी से खरे मार्ग में चलने वाले लोग बने। उसकी आखिरी लाइन में इस प्रकार लिखा है, मैं अपने घर में मन की खराई के साथ चलूंगा। यहाँ पर दाऊद कहता है कि मन की खराई के साथ अपने घर में भी वो इस बात का ध्यान देगा कि मैं घर में भी मन की खराई के साथ चलूं। दाऊद ऐसा क्यों कहता है? बहुत से वक्त जब हम लोग देखते हैं कुछ लोग ऐसे हैं जो बाहर या मतलब घर के बाहर बहुत अच्छे होते हैं, लेकिन घर के अंदर उनका स्वभाव बदल जाता है। फॉर एग्जाम्पल, घर के बाहर वो लोग सबका मदद करते हैं, वो लोग बहुत अच्छे लोग हैं, लेकिन घर के अंदर वो लोग छोटा सा भी काम करने रेडी नहीं है, किसी का मदद नहीं करते हैं। मदद किसी ने मांग लिया उनसे तो उनको गुस्सा आ जाता है। मतलब घर के अंदर कुछ है और घर के बाहर कुछ और स्वभाव है। घर के बाहर वो लोग सबके साथ कोमलता के साथ बात करेंगे, प्रेम से व्यवहार करेंगे, किसी के लिए कुछ भी करने के लिए वो लोग तैयार है, लेकिन घर के अंदर स्वभाव बदल जाता है। वो लोग घर वालों से प्रेम से बात नहीं करते हैं, लड़ाई झगड़ा करने के लिए तैयार रहते हैं और घर में किसी ने कुछ पूछा तो उनके जो शब्दों में कोई प्रेम नहीं है, कोई कोमलता नहीं है। तो मेरे प्रियो, इस प्रकार के लोग इस संसार में बहुत हैं। ऐसे भी लोग हैं जो बाहर से ड्रिंक कर कर आते हैं और घर के अंदर लड़ाई झगड़ा। मतलब घर के अंदर खराई के साथ चलना मुश्किल है, क्योंकि हम लोग हमारे परिवार के बाहर जो लोग हैं उनके सामने हम दिखाना चाहते हैं कि हम बहुत अच्छे हैं, उनको इम्प्रेस करने की कोशिश करते हैं, लेकिन घर के अंदर हम कैसे भी रहते हैं, हम लोग ध्यान ही नहीं देते हैं, क्योंकि हमको लगता है ये सब हमारे अपने हैं, क्या फ़र्क पड़ता है। लेकिन दाऊद यहाँ पर क्या कहता है कि मैं अपने घर में मन की खराई के साथ चलूँगा। आज हमें इस बात पर विशेष ध्यान देना है और हम लोग इसी बात के लिए प्रार्थना करेंगे कि प्रभु घर के अंदर हम लोग खराई के साथ चलने वाले बन जाए। घर में आप एक बेटा होगा या बेटी होगी, आप एक पति होंगे या पत्नी, आप सास होंगे, बहू होंगे, ससुर होंगे, दामाद होंगे, आपके बहुत सारे टाइटल्स होंगे, लेकिन हम लोग प्रार्थना करें प्रभु हर एक क्षेत्र में हम आपके सामने मन की खराई के साथ चलने वाले बन जाए। नूह के बारे में लिखा है कि नूह ऐसा एक पुरुष था जो खरा इंसान था और हम लोग जानते हैं कि नूह ने अपना परिवार को बचाया। वहां पर एक जल प्रलय आया, लेकिन नूह ने अपने परिवार को बचा लिया। मेरे प्रियो, जब हम लोग मन की खराई के साथ हमारे घर में चलेंगे तो हमारे द्वारा हमारे घर के सभी जन उद्धार के राह में चलेंगे। अगर हमारे अंदर खराई नहीं है तो जो उद्धार नहीं पाए हैं वो लोग हमको देखकर बोलेंगे ये तो ढोंगी है, ये लोग तो दिखावा करने वाले लोग हैं, और वो लोग कभी भी सच्चे मार्ग में चल नहीं पाएंगे। तो आज हम लोग प्रार्थना करें, प्रभु हम मन की खराई के साथ हमारे घर में चलने वाले लोग बने। आइए हम लोग प्रार्थना करें। स्वर्गीय पिता, आज का वचन के लिए धन्यवाद करती हूँ प्रभु जी। दाऊद ने जैसे भजन गाया प्रभु, वैसे आज हम लोग उसी आयत को लेकर प्रार्थना करते हैं प्रभु जी। बुद्धिमानी से खरे मार्ग में चलने के लिए आप हमारी मदद करना प्रभु जी। हमें बुद्धि दे, ज्ञान दे प्रभु जी, ताकि हम सही रास्ते में चलने वाले लोग बन जाएं। प्रभु जी, हम खराई से हटकर अपनी इच्छा के अनुसार या संसार की इच्छा के अनुसार हम ना चले प्रभु जी, लेकिन हम लोग खरे मार्ग में चले प्रभु जी, और हम अपने घर में भी मन की खराई के साथ चलने वाले बन जाए। प्रभु आप विशेष अनुग्रह देना, वचन सुनने वाले हर एक जन आशीषित होने पाए कर कर मैं प्रार्थना करती हूँ। आज से लेकर हम इस बात पर ध्यान दें कि घर के अंदर हमारा स्वभाव कैसा है प्रभु जी। हमारी परिवार के लिए हम लोग एक आशीष का कारण बन जाए कर कर मैं दुआ करती हूँ। आपने हमारी प्रार्थना सुन ली, इसलिए धन्यवाद। आदर और महिमा आपको देते हुए यीशु के नाम से हम मांगते हैं, आमेन। God bless you all. जय मसीह की।